और यूपी से इस वक्त की बड़ी सियासी अपडेट आ रहे है शपत ग्रहन आज होना है सीम योगी आदितनात का और इस महाशपत के लिए लगातार तैयारिया जा रही है इस बीच सीम योगी आदितनात ने खुद फोन करके कुछ नेताओं को कारिकरब में फिर से आमंत्रत किया है सीम योगी ने मुलाईम सिंग यादब और अख्लिश यादब को फोन किया है और खुद आमंत्रत दिया है विक्तिकत तोर से कहा है कि आप stitch ग्रहन के हमारे कारिकरब में उनकिया है तो तमाम बड़े नेता विपक्ष के चहरे आज नजर आ सकते हैं यूपी के तमाम बड़े राजनेतिक चहरे कारिक्रम में शिरकत करते हुए दिखाई देंगे वहीं भारतिये जंता पार्टी के तमाम नेता और कारिकरता आज लखनू में सुबह से ही जुट रहे हैं साम चार बजे से ये शबत ग्रहन का आयोजन इकाना स्टेडियम में होना है मंच तैयार है और स्यम योगी आदेतनात इस कारकरम के लिए कोई भी कसर बाकी नहीं चोड़ रहे हैं और यही कारण है कि उन्होंने खुद अखलेश यादब, मुलाइम सिंग यादब और मा अकलेश यादब को और अमंत्रित किया है इस कारकरम के लिए शबत ग्रहन के लिए और अब अकलेश यादब इस कारकरम में शिरकत करेंगे लखनों पहुँच चुके हैं और एकाना स्टेडियम में आज शाम को दिखाई देंगे शबत ग्रहन कारकरम में और मुख्यमंत्र हीड दिखाई दे रही है लगबक 70-80-80-000 की संख्या में यहां बर कारिकरता और तमाम प्रशन सक मौझूद रहेंगे शपद गहन कारिकरम में और इसके साथ ही तमाम बड़े बियाईपी चहरे भी नजर आएंगे तमाम उद्योग पती बड़े राजनेतिक चहरे चाहे वो जनता पार्टीकों या फिर विपक्षी दलों के वो सभी आज इस सपद ग्रहन कारिकरम में नजर आने वाले हैं और यह महाशपत आज शाम चार बजे होनी है और इसके लिए लगातार लखनव में गहमा गहमी दिखाई दे रही है मंच पर तैयारियां पूरी की जा चुकी है मंच सच चुका है और अब इंतजार उस लमहे का है जब सियम योगी आदितनाथ फिर से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पर शपत लेंगे और महत्पों इसलिए क्योंकि राजनेतिक विद्वेस अपनी जग है राजनेतिक प्रतदुन्दुता अपनी जग ह लेकिन मायावती अखलेश आदव और मुलाइम सिंग आदव आज एक साथ योगी आदितनाथ के साथ नजर आ सकते हैं और उनको बधाईया देते हुए दिख सकते हैं तो इस वक्त कि ये बड़ी अपडेट है शाम चार बजे शबत ग्रहन होना है और मुख्यमंत्री योग झाल